आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी गुजरात के फेमस mohan thal की रेसिपी। अम्बाजी के मंदिर में इसी प्रसाद से भोग लगाया जाता है, तो ये गुजरात की बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर रेसिपी है। एकदम बाजार जैसी, हलवाई जैसी दानेदार और मुंह में घुल जाने वाली mohan thal बनाने के लिए आपको कुछ टिप्स और ट्रिक्स फॉलो करने होंगे और उसके बाद आपकी बर्फ़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, अमेजिंग बन के तैयार होगी। बेसन की जो नॉर्मल बर्फ़ी होती है और mohan thal बर्फ़ी होती है, इन दोनों में ना काफ़ी डिफरेंस होता है। तो अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे तो एकदम परफेक्ट मार्केट जैसी mohan thal आप बहुत ही इजीली घर पे बना सकते हैं। और इसे बनाने के लिए ना ही तो हमें मावा की ज़रूरत है, ना ही हमें मिल्क पाउडर और ना ही कंडेंस मिल्क की। तो चलिए झटपट से देख लेते हैं कि इसको परफेक्टली कैसे बनाया जाता है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हमें लेना है बेसन। तो यहाँ पे आप कोई भी कप कटोरी सेट कर लीजिए और उससे मैंने लिया है माप के पूरा दो कप भर के बेसन। तो यहाँ पे ना सबसे ज़्यादा ज़रूरी यह है कि आप इसे अच्छे से छान ज़रूर लें। अगर आपका बेसन पहले से छना रखा है तब भी आप इसे एक बार ज़रूर छान लें, क्योंकि बेसन में रखे रखे ना गुठलियाँ वगैरह पड़ जाती हैं, तो इसे छानना ज़रूरी है। और यहाँ पे आप कोशिश कीजिए कि थोड़ा सा मोटा वाला बेसन यूज़ करें, उससे ना mohan thal बहुत ही बढ़िया बनता है, एकदम दानेदार। तो यहाँ पे देखिए दोनों कप बेसन को मैंने अच्छे से छान लिया है और अब इसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच भर के बिल्कुल शुद्ध देसी घी। अब देसी घी डालने के बाद दोनों हाथों से बेसन को अच्छे से रगड़ना है। जो हमने इसमें घी डाला है उसे और बेसन को आपस में बढ़िया से यहाँ पे मिक्स करना है। ऐसा करने से ना बेसन का टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हो जाता है, एकदम दानेदार। और उसके बाद जब इससे हम बर्फ़ी बनाएंगे ना तो वो बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होगी। तो ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है, इसे आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। और अच्छे से रगड़ने के बाद जब आप इसकी एक मुट्ठी बना के देखेंगे ना तो बहुत ही ईजीली उसकी एक मुट्ठी बन जाएगी और बहुत ही ईजीली वो टूट भी जाएगी। तो ये बिल्कुल साइन है परफेक्ट कि इसमें इतना ही घी जाएगा। अब इसके बाद क्या करेंगे, हमें लेना है यहाँ पे दूध। तो यहाँ पे चम्मच से नाप के ना चार चम्मच आपको इसमें दूध ऐड करना है। तो यहाँ पे आप दूध इसमें कच्चा भी ऐड कर सकते हैं या फिर उबला हुआ दूध भी यूज़ कर सकते हैं। अब चार चम्मच दूध डालने के बाद वापस से हम इसे पहले की तरह अच्छे से मिक्स करेंगे दोनों हाथों से रगड़ते हुए। और दो चार मिनट में ही आप इसका देखिएगा टेक्सचर जो है बिल्कुल चेंज हो जाएगा और इसका कलर भी पहले से चेंज हो जाएगा। तो ये स्टेप आपको ज़रूर फॉलो करने हैं, इससे आपकी बर्फ़ी एकदम दानेदार बिल्कुल मार्केट स्टाइल बन के तैयार होगी। तो यहाँ पे आपको दो चम्मच देसी घी और उसके बाद चार चम्मच दूध डालना है। और अब आप देख सकते हैं कि इसका टेक्सचर कितना ज़्यादा बढ़िया एकदम दानेदार हो गया है। उसके बाद वापस से हमें इसे अच्छे से छानना है। तो यहाँ पे एक बड़ी छलनी की हेल्प से आप इसे अच्छे से छान लीजिए। और अब आपको मैं बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ, देखिए इसका टेक्सचर कितना बढ़िया एकदम खिला खिला दानेदार बन के तैयार है। बस इसी तरह का बेसन हमें अपनी रेसिपी के लिए चाहिए होता है। मतलब एकदम मार्केट जैसा, हलवाई जैसा mohan thal बनाने के लिए आपको इसी तरह का बेसन चाहिए। तो चलिए यहाँ बेसन बिल्कुल तैयार है, इसे साइड में रखेंगे और अब गैस पे रखेंगे एक भारी सी कढ़ाई। मतलब कढ़ाई जो आप लेना यहाँ पे थोड़ी सी हैवी बॉटम की लें। और अब इसमें हम ऐड करेंगे बिल्कुल शुद्ध देसी घी। तो यहाँ पे आपको घी भी नाप के डालना है, जिस कप से आपने बेसन लिया है उसी कप से आप थ्री बाई फोर्थ कप देसी घी कढ़ाई में ऐड कर दें और उसे अच्छे से मेल्ट कर लें। और जैसे ही वो मेल्ट हो जाए ना, तब हम इसमें ऐड कर देंगे पिस्ता। तो यहाँ पे मैंने काफ़ी सारे पिस्ता निकाल के रख लिए हैं। सबसे पहले उन्हें कढ़ाई में डालेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे इन्हें बढ़िया से क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे। और जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगे तब इन्हें निकाल के हम साइड में रख देंगे। और अब इसके बाद हम इसी घी में बेसन ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे ना सारा बेसन एक बार में ही ऐड कर देंगे और गैस की फ्लेम हम मीडियम टू लो कर लेंगे। अब मीडियम टू लो पे आपको इसे बढ़िया से कंटिन्यू धीरे धीरे करके पाँच से सात मिनट के लिए पकाना है, अच्छे से चलाना है, क्योंकि जब हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे भूनेंगे ना तो ये बहुत अच्छे से भुन भी जाएगा और इसमें एक बहुत बढ़िया खुशबू आएगी। तो यहाँ पे आपके लिए एक बहुत ज़रूरी टिप है कि इसे भूनने में आपको जल्दीबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर आप एकदम मार्केट जैसा mohan thal बनाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा सब्र करना होगा और इसे बिल्कुल हल्की आंच पे अच्छे से भूनते रहिए। तो देखिए यहाँ पे ना पाँच से सात मिनट इसे मुझे भूनते हो गया है और अब आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, एकदम दानेदार हो गया है, बिल्कुल चेंज हो गया है, एकदम जैसे कि लगती है ना कि सूजी, जैसे सूजी भून रहे हैं हम, बिल्कुल उसी तरह का दानेदार हो गया है। और यहाँ पे काफ़ी सारा इसने घी भी सेपरेट कर दिया है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे हमारा जो बेसन है वो अच्छे से भुन गया है। उसके बाद हमें लेना है आधा कप दूध और यहाँ पे अब धीरे-धीरे करके इसमें हम दूध ऐड करेंगे। तो यहाँ पे एक साथ आपको सारा दूध नहीं डालना है, बैचेस में करके डालना है। तो दूध डालने के बाद अब बढ़िया से इसे दो तीन मिनट के लिए और पकाएंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे ही, और उसके बाद हम इसकी फ्लेम को बंद कर देंगे बिल्कुल। और कढ़ाई अभी काफ़ी गर्म है तो बस इसे एक मिनट के लिए बंद गैस पे इस तरह चलाते रहेंगे। तो अब अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें मैं थोड़े से ना पिस्ता भी ऐड कर दूंगी और पिस्ता ऐड करने के बाद इन्हें अच्छे से एक बार और मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे बाकी जो पिस्ता बच गए ना उन्हें बिल्कुल फाइन फाइन चॉप करके साइड में रख देंगे। तो यहाँ पे हमारा बेसन तो बिल्कुल तैयार है। अब चलते हैं इसकी चाशनी बनाने। तो यहाँ पे चाशनी बनाने के लिए एक कप मैंने चीनी ली है और उसमें हम डालेंगे आधा कप भर के पानी।
अब यहाँ पे ना दोनों को बढ़िया से पका लेंगे और इसकी एक चाशनी बना के हमें तैयार करनी है। तो आपको यहाँ पे चाशनी कैसी रखनी है ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे हमें इसकी एक तार की चाशनी बनानी है। अगर आप चाहते हैं कि बर्फ़ी थोड़ी सॉफ्ट बने तब आप एक तार की चाशनी बनाइएगा, और अगर आप चाहते हैं बर्फ़ी थोड़ी हार्ड बने तब आप दो तार की चाशनी बनाइएगा। अब यहाँ पे ना चाशनी बढ़िया से पक गई है। मैंने इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया है और साथ में ही थोड़ा सा मैंने डाल दिया है फूड कलर। और उसके बाद मैंने एक जायफल ले लिया है, उसे थोड़ा सा इसमें ग्रेट कर देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है जायफल, क्योंकि जायफल गर्म होता है ना, इसीलिए बस टेस्ट के अकॉर्डिंग बस थोड़ा सा डालेंगे। इसे डालने से इसमें टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आएगा। और इधर देखिए चाशनी हमारी पक रही है, तब तक हम यहाँ पे ना एक थाली को ग्रीस कर लेंगे देसी घी से। आप जिस भी बर्तन में mohan thal को सेट करना चाहते हैं उसे आप देसी घी से अच्छे से ग्रीस कर लें और उठा के इसे फ़िलहाल के लिए साइड में रख दें। और इधर देखिए चाशनी भी बहुत बढ़िया से पक गई है, इसमें काफ़ी सारे बबल्स आ गए हैं। तो अब इसे एक बार हम चेक कर लेंगे और चेक करने के लिए इस तरह थोड़ी सी चाशनी आप प्लेट पे रखिए और दोनों उंगलियों के बीच में इस तरह दबा के देखिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें बहुत अच्छा सा एक तार आ गया है। तो बस मुझे बर्फ़ी ना थोड़ी सी सॉफ्ट रखनी है, इसीलिए मैं एक तार की बना रही हूँ। आप चाहें तो इसे दो तार की भी बना सकते हैं। उसके बाद हम सारी चाशनी को उठाएँगे और बेसन में ऐड कर देंगे। अब गैस की फ्लेम को हम वापस से ऑन करेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे ही गैस रखेंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए इसे दो तीन मिनट के लिए और पका लेंगे। दो तीन मिनट में ही ये मिक्स काफ़ी ड्राई हो जाएगा और बिल्कुल जमने की कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। और उसके बाद आप गैस की फ्लेम को बंद कर दें और थाली में इसे बढ़िया से सेट कर लें। तो फ्रेंड्स, कैसी लग रही है आपको आज की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वैसे अब रक्षाबंधन आने वाला है, साथ में ही इंडिपेंडेंस डे भी आने वाला है, तो इन खास मौक़ों पर आप ये बर्फ़ी बना सकते हैं अपने भाई के लिए, अपनी बहन के लिए और अपने परिवार वालों के लिए। तो दो तीन मिनट और पकाने के बाद मैंने इसे थाली में ट्रांसफ़र कर दिया है और अब बढ़िया से इसे सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे एक मैंने स्पैचुला ले लिया है, उसकी हेल्प से ना इसे बिल्कुल प्लेन कर देंगे। अच्छे से इसे प्लेन कर दें, थोड़ा सा टैप टैप कर दें और उसके ऊपर से हम इसमें डालेंगे ढेर सारे पिस्ता। तो यहाँ ना पिस्ता को मैंने कट करके रख लिया था बिल्कुल फाइन फाइन और अब इस पर ढेर सारे पिस्ता लगा देंगे। वैसे यहाँ पे पिस्ता लगाना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, आप चाहें तो यहाँ पे पिस्ते की जगह पे चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं। अब इसे ना अच्छे से एक बार और टैप टैप कर देंगे जिससे कि पिस्ता अच्छे से बर्फ़ी के साथ सेट हो जाए। और उसके बाद हम इसे छोड़ देंगे चार से पाँच घंटे के लिए बढ़िया से सेट होने के लिए। वैसे अगर आप इसे डालडा घी से बनाते तो ये जल्दी सेट हो जाती, बट हमने इसे बिल्कुल शुद्ध देसी घी में बनाया है ना, तो इसे समय लगेगा थोड़ा सा सेट होने में। हलवाई वगैरह तो इसे डालडा घी में ही बनाते हैं तो उनकी बर्फ़ी जल्दी सेट हो जाती है।
तो देखिए यहाँ पे हमारी mohan thal बर्फ़ी को अच्छे से सेट कर लिया है। अब इसे मैं छोड़ दूँगी चार से पाँच घंटे के लिए और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि कितनी बढ़िया से ये बन के तैयार हुई है। तो मैंने इस बर्फ़ी को ना शाम के टाइम बनाया था, इसीलिए मैंने तो इसे ओवरनाइट के लिए ऐसे ही छोड़ दिया। और अगले मॉर्निंग मैं आपको दिखा रही हूँ, बर्फ़ी बहुत बढ़िया से सेट हो गई है। देखने में ना और खाने में बिल्कुल भी ये पता ही नहीं चल रहा कि आपने इसे घर पे बनाया है। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है और एकदम परफेक्ट ये निकल के तैयार होगी। मतलब इसके जो पीस है ना वो एकदम परफेक्ट कटेंगे। तो यहाँ पे आप इसे मन चाहे छोटे बड़े पीस में कट कर लें और उसके बाद आप इसे सर्व कर दें या फिर आप इसे डब्बे में रख के ना अपने गेस्ट को भी दे सकते हैं। बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है बट खाने में सुपर डुपर टेस्टी लगती है। आपने besan ki barfi तो कई बार बनाई होगी, लेकिन इस रक्षाबंधन ना आप मेरे बताए तरीके से ये mohan thal ज़रूर बना कर देखें, आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो बस इसी तरह सारे पीस को अलग कर लेंगे और उसके बाद हम इसे सर्व कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे कितना बढ़िया एकदम परफेक्ट हमारा mohan thal बन के तैयार हुआ है। और यहाँ पे आप बर्फ़ी देख सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं चिपकी है, बहुत इजीली सारी बर्फ़ी के पीस बाहर आ गए हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ मेरी बर्फ़ी तो बन के तैयार है, फटाफट से आप लोग भी किचन में जाएं और ये बर्फ़ी ट्राई करें। मैं आपसे मिलती हूँ इसी तरह की एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.